आज के वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर कर रहे हूं कि अगर आपके बच्चे खाना खाने में बहुत ज़्यादा नकरे करते हैं बिल्कुल भी खाना खाना उंको अच्छा नहीं लगता आप कितना भी टेस्टी बना लो पर वो हमेशह नाक में अपना बनाते ही बनाते कि मैने के नहीं खानाङ और आपको इस वीडियो को आपsea और और इसम वीडियो को अप जरूर देखिए गाए बहुत अच्छे टेपस आप कोût क्योंकि मेरी डाटर भी जो है वो थ्री यर्ज की है एंड डेफिनिटली मैंने भी ए फेस देखाई है कि जब बच्चे खाना नहीं खा रहे हैं या किसी किसी दिन ऐसा होता है कि उस्ते आज खाना ही नहीं है तो उन दिनों मैं मैं कौन से टिप्स फॉलो करती हूं और कैसे इ अपने बच्चे की जो इटिंग है उनको आप बना लेंगे उतना जदा अच्छा रहेगा देखे शुरुवाती दिनों में क्या होता है जब आपका बच्चा चे महीने का होता है और बच्चे की बात आती कि अपनी क्या खिलाना है तो बहुत सारे पैरेंट्स जो है वो सेर अपने बार हो गया का तो आपने नीव ही गलत रगी दोसो छे महीने पर ठीके में समझती हूं सेरिल्यक एक बहुती एजी होता है है तो आप एक बाई बच्चे को सेरिल्यक खिला सकते हैं लेकिन एक से दो मील आपके घर की होनी चाहिए जिससे बच्चे का जो टेस्ट पाई नाकी सेरिले के हसाब से फिर जब हमारे बच्चे थोड़े बड़े होते हैं एक साल के देड़ साल के बच्चे हो जाते हैं तब उनको बाहर की चीज़े खिलाना शुरू कर देते हैं यार उनको इतने अच्छे से डिजाइन करके बनाया जाता है कि आपके बच्चे क होते हैं तब आपको 90% of the time आपको अपने घर का ही खाना खिलाना है कभी कभार ऐसा होता है कि कहीं बाहर जा रहे हैं किसी फ्रेंच के साथ में आप कहीं मिल रहे हैं तब आपचे को बाहर का खिला सकते हैं और बाहर भी कोशिच कीजिए कोई हिल्दी ऑप्शन ढूलने का जैस एक हेल्दियस्ट ऑप्शन रहता था तो अराम से उसके जो टेस्ट बट सां उसी इसाप से डेवलब हो जाते हैं तीसरी जो इंपोर्टन चीज है एक टाइमिंग डिसाइड करना बहुत ज़दे ज़रूरी है आप किस ताइम पर आप ब्रेकफस्ट कर रहे हैं अपने साथ आप अपने बच्चे को बिठाईए और उसको साथ में बैठके खिलाईए और अगर आपका बच्चाल एक तीन-चार साथ साथ से भी छोटा है तो एक हाय चेयर में इंवेस्ट करना बहुत ज़दे इंपोर्टन है मैंने लवलब की हाय चेयर का रिव्यू किया था ऑल्वो सब्सक्राइए अच्छी लगी और साथ मुझे बहुत ज़दे इंपोर्टन लगी क्योंकि जब मैं गुडियों को पहले खाना किला थी तो वह बहुत ज़दे कभी टेंट्रम्स थो कर रहे हैं कभी उटके भाग रहे हैं मैं उसको पकाड रहे हूं वह सारी चीज़े बहु कि कल तक आपका बच्चा जो है वो वन बाइफोर्थ रोटी हा रहा थो और आज आप ये वीडियो देखने के बाद में कल आपको सीधे ये डिसाइड कर ले कि नई अब तो मुझे एक रोटी कि लाना है बहुत इंपोर्टन है घर का खाना कि लाना तो दोस्तों ऐसे में ब फिल्डब कीजिए बच्चे का खाने का पेटन और कॉंटिटी एक साथ आप एक स्पेक्टेशन जो है वह बच्चे पे मठ डालिए अगर आपका बच्चा तीन साल का है और वो लंग्च और डिनर में एक एक रोटी खा लेता है तो इस निदे अन अव लेकिन अगर आपका रहते ही बच्चे को लाइब को जो लोग उठते ही बच्चे को दूध पिलाने शुरू कर देज़े थोड़ा सावने दीजे एक जोन बच्चे को चाहें तो कुछ सॉलिड पहले खाने के लिए पीगो को हमेशा एक बनेना खाने को देती हूँ and then उसके बाद में जो है मैं ब्रिक्फस्ट कराती हूं like जैसे कि मान के चलिए वो साथ बचे उठी तो मैं साढ़े साथ पौने आठ बचे उसको दे दिती हूं एक बनेना खाने के लिए and नौ बजे तक क्योंकि बनेना बहुत जदे हैवी नहीं होता बच्चों की अक्टिवि या उपमा या जो भी चीज मैं घर पे बनाई हुई होते है पराठा वगेरा इसको पराठे बहुत पसंद है तो इस तरीके की चीज़ है मैं उसको दे देती हूं नौ बजे और फिर एक डेड़ बजे तो कुछ भी नहीं देती हूं कुछ भी नहीं देती जिसे कि उसको अब बहुत एजी ली खा लेती है कोई भी उसको इसको इसको नहीं आता है पहले करती थी ज्यूंकि पहले कोई टाइमिंग डिसाइड दी था तो देखें मेरी तो प्यूप का जो रूटीन है वो सैट हो गया है इसलिए वो इतना खाले लिए लेकिन अगर आपके बच्चे तो अगली मील तक बच्चे को बहुत अच्छे से भूख लगने लग जाएगी और बच्चा खाएगा कैसे नहीं जब भूख लगेगी अपने आप ही खाएगा फोर्स नहीं करना है जिसकी मेरी पीभू को फ्रूट में बनेना के लाब और कुछ भी वो नहीं घाती है तो म इसलिए आपको वेट करना है जब तक आपके बच्चे को बहुत तेज भूख नहीं लग जाती और फिर आपको उसको खिलाना है खाना और वो अराम से खाएगा आप जो भी उसको पसंद है उस तरीके से आप उसको बिठा के जो भी रूम उसको पसंद है जहां पे एक इन् नेचुरल चीज है कि आपको भी खाना खाना है भूग लग रही है खाना तो खाना ही होगा तो इसको बिल्कुल एकदम बेसिक सा रखके चलो जादा घौच पोच मत करो नहीं तो बड़ी मुश्किल होगी बच्चे को भी और आपको भी फ्रेंट से होब की मैंने थोड़े इससे स्टोरी विए आपको कुछ दिने की कोशिश की है अगर आपको कुछ रिलेट बल लगा हो तो ज़रूर लाइक करिये का मैं समद जाओंगी लेकिन अगर आप चाहें कि मैं पॉइंट वाइस पॉइंट बताओं कि आप यह करिए और यह करिए ऐसे टिप्स बता ना शुरू कर दे तो वो भी मुझे बता देना मैं वो भी वीडियो बना दूंगी यह मैंने स्टोरी टाइप बताई है क्योंकि मैं खुद इस चीज से वीच में काफी प्रॉब्लम मतब फेस कर रही थी बट अभी इस्यू नहीं तीन चार दिन में कभी एका टाइन असा होता